मुख्यमंत्री नीतीश कुमार की जो पार्टी है जनता दल यूनाइटेड, उनके जिला महासचिव छपरा से जो उनके जिला महासचिव है वो मिनी गन फैक्ट्री चला रहे थे, पिछले एक सालों से चला रहे थे, पार्टी को फंड भी कर रहे हैं, तमाम जो राष्ट्रीय जनता दल के लोग हैं ये भी बातें कह रहे हैं। इन्हीं सारे मसले पे बात होगा। हमारे साथ में राष्ट्रीय जनता दल के प्रवक्ता आरजू खान साहब है। ये जो जनता दल यूनाइटेड के कार्यकर्ता है, नेता है, वे लोग मिनी गन फैक्ट्री बना रहे हैं, चला रहे हैं। नीतीश कुमार जी कहते हैं कि ना हम किसी को बचाते हैं ना फंसाते हैं, तो ये फिर कैसे हो गया?
देखिए, राष्ट्रीय जनता दल बहुत पहले से कह रही है कि सत्ता सत्ता संपोषित और सत्ता संरक्षित काम जो है बिहार में हो रहा है। और दूसरी बात मैं आपको ले जा रहा हूं, जामतारा के तर्ज पे नालंदा, बीपीएससी पेपर लीक मामला हो, नीट पेपर लीक मामला हो, या कोई भी अगर अपराध हो, तो उसका जो जड़ है, जो नींव है, वो पता चलता है उसके तार जुड़े हुए मिलते हैं नालंदा जिला से।
हम्म। नालंदा गृह
तो इसलिए हम लगातार कहते आए हैं राष्ट्रीय जनता दल के प्रवक्ता होने के नाते कि सत्ता संपोषित और सत्ता संरक्षित कार्य जो है वो नीतीश कुमार के सुशासन में हो रहा है। ये इनके खाने के दांत अलग है, दिखाने के दांत अलग है, और इसी की वजह से लगातार बिहार में क्राइम का ग्राफ बढ़ता जा रहा है। छिनैती, अपराध, हत्या, मर्डर, लूट कांड, ये सारी चीज़ें बढ़ती जा रही है, क्योंकि अपराधियों को पता है कि हमें संरक्षित करने वाले नीतीश कुमार हैं, हमें सरकार संरक्षित कर रही है, संपोषित कर रही है। तो ये चीज़ अगर आपने अपने पटल पे दिखाया तो बहुत अच्छी बात है। और इसी चीज़ को हम लगातार एनसीआरबी के डेटा से तुलना करके दिखा रहे हैं। जो डेटा राष्ट्रीय जनता दल का डेटा नहीं है, वो डेटा भारत सरकार का डेटा है, और उसमें साफ है 2005 से 2024 तक कितने ग्राफ बढ़े हुए हैं।
बताइए जरा।
तो कम से कम उसका तो अध्ययन कर ले जनता दल यूनाइटेड के माननीय लोग। राष्ट्रीय जनता दल की कहे चीज़ को न माने, भारत सरकार का जो डेटा है उसको मान लें।
एनसीआरबी का डेटा क्या कहता है बताइए। वो कहते हैं कि उन्हीं के राज में तो जंगल राज था, हमारे राज में तो इधर इंटरनेट का ज़माना ज़्यादा आ गया, तो पहले एफआईआर लॉन्च नहीं होता था, अब एफआईआर लोग घर बैठे कर लेते, इसलिए ये डेटा ज़्यादा बढ़ गया।
एनसीआरबी का डेटा, ये इतने बेशर्म है ना कि अतीत के कंबल में मुंह ढक के सोना ये पसंद करते हैं।
हाँ।
सत्ता में ये शासन इनकी 18 सालों से सरकार आप चला रहे हैं।
बीच में आप लोग भी हैं,
हम बीच में कुछ दिनों के लिए हम लोग आए, लेकिन 18 सालों से ज्यादा सरकार आप चला रहे हैं।
ठीक है।
जवाबदेही आपकी बनती है। और डेटा की बात आप हमसे करते हो कि 2015 से ये नहीं था वो नहीं था, इसीलिए मैं कहता हूं ना, अतीत के कंबल में मुंह ढक के छिपाने से कोई फायदा नहीं है। प्रदेश की जनता जानती है जब आप इतना ये करते हैं। और उस वक्त दलित, महादलित, शोषित, अनुसूचित जनजाति के लोगों के ऊपर जो चीजें होती थी ना, उसको समाजवाद के नाते लालू जी ने उसको खत्म करने का काम किया।
हम्म। वो तो आज भी होती है बिहार में कई जगहों पर दलित समाज के।
आज भी होती है ये मानसिक। देखिए, ये जो सामंतवादी नेचर के लोग हैं, जो मनुवादी नेचर के लोग हैं, वो खत्म नहीं होंगे। उसी तर्ज पे देखिए ना, जातीय सर्टिफिकेट क्यों मांग दिया, जाति का सर्टिफिकेट क्यों मांग दिया अनुराग ठाकुर ने?
वो विचारधारा है, वो कोई जाति नहीं है, वो विचारधारा है।
जाति के सर्टिफिकेट की बातें, अगर जातीय जनगणना आप करा ही रहे हैं तो कोई आदमी अगर जाति पूछ दिया तो कौन सी बड़ी बातें हो गई?
दोनों में बड़ा फर्क है। दोनों में फर्क यह है कि जब हम जाति जनगणना करवाना चाहते हैं, इसलिए उससे जातिगत हम उसका जाति पूछते हैं।
नहीं, ऐसे बोलचाल के भाषा में पूछ लेता है कि कौन जात है भाई।
नहीं नहीं, मेरी बात सुन लीजिए। नहीं, ये गलत है ना। आप यहाँ आके मेरे पास बैठे हैं, आके मैं बैठो बैठे हैं, मैं पूछूं तुम कौन जाति के हो, आप कैसा महसूस करिएगा, आप बताइए, आप कैसा महसूस करिएगा? मैं इसलिए पूछ रहा हूं, मैं इंडिकेट ये करना चाहता हूं कि अगर आप छोटी जाति के हैं तो आप यहां से हट जाइए।
इसमें अगर आप, हाँ बोलिए।
ये आपकी मानसिकता दर्शाती है।
अच्छा।
हम जातीय जनगणना में जाति इसलिए पूछते हैं कि उस जो वंचित शोषित जो समाज में रह चुके हैं उनको मुख्य धारा में लाने के लिए हम उनकी जाति पूछते हैं। तो क्या संसद में जातीय जनगणना हो रही थी? नहीं हो रही थी ना। तो फिर आपने जाति क्यों पूछी? और जाति भी उस इंसान से पूछ रहे हो जिसके बाप, जिसकी दादी इस देश के अखंडता और एकता के लिए शहादत दे चुके हैं। आप उससे जाति पूछते हो, आपकी उसकी जाति हिंदुस्तानी है, उसकी जाति शहादत वाली है।
नहीं तो ये लाइन, ये लाइन, ये लाइन थोड़े लिखा जाएगा।
अनुराग ठाकुर वही है ना।
आप जातीय जनगणना करेगा तो उसकी जाति हिंदुस्तानी, हमारी जाति हिंदुस्तानी थोड़े लिखाएगा। हम तो लिखेंगे ना कि हम यादव है, या आप बोलिएगा कि हम पठान है, शेख हैं।
पत्रकार महोदय, पत्रकार पत्रकार महोदय, आप नहीं समझ पाए।
हाँ हाँ
हमने कहा कि हम जातीय जनगणना इसलिए करवाते हैं कि उसको मूल विचारधारा में लेके हम आए। जो देश की जो, जो, जो मतलब विकास से जो पीछे रह चुके हैं उनको हम मुख्य धारा में लेके आए, इसलिए हम जातिगत जन, जनगणना करवाना चाहते हैं, इसलिए हम जाति पूछते हैं उनसे। लेकिन यहां तो जबरदस्ती जाति पूछी जा रही है ना, जाति जनगणना थोड़ी करवाया जा रहा है।
वो तो रोक लग गया सीधे।
वो तो रोक लग गया।
बिहार में भी जो बढ़ गया था आरक्षण का दर, तो उसको रोक दिया
यही तो यही तो असली चेहरा है ना भारतीय जनता पार्टी का। आरक्षण विरोधी, जाति जनगणना, जातीय जन, जनगणना विरोधी। हमारी महागठबंधन की सरकार में जातीय जनगणना हुआ था ना, हमारी मांग थी, आज भी वो मांग कायम है और वो रहेगी कायम, आजीवन कायम रहेगी जब तक न हो जाए, देश के हर राज्य में जातिगत जनगणना न हो जाए।
जितना मजबूती से आप लोग जाति आधारित गणना कराए बिहार में, उतना ही मजबूती से नौवीं अनुसूची में अगर डलवा लिए होते, सत्ता में जब आप लोग थे, प्रधानमंत्री के पास लेटर लेकर गए जिस तरह से आप लोग, तो उस समय क्यों नहीं हो पाया? आप लोग नीतीश कुमार के ऊपर उस समय सवाल क्यों नहीं उठाए कि भाई साहब ये नौवीं अनुसूची में नहीं डाल रहे हैं सत्ता में आप जब आप लोग थे तो?
हम लगातार प्रदेश और देश की पटल पे गरीब, वंचित और शोषितों और प्रदेश की जनता के हक के लिए आवाज़ उठाते रहते हैं और ये हमारी आवाज़ पहले भी थी और आज भी थी। लेकिन शासन में, केंद्र के सत्ता में आप 10 साल से ज़्यादा से हैं और प्रदेश की सत्ता में आप 18 साल से ज़्यादा में हैं। आप संसद के पटल पे क्यों नहीं जाते हैं? नौवीं अनुसूची में क्यों नहीं उसको डलवाते हैं? ये सवाल सत्ता से करना चाहिए। ये माइक ले जाइए और उनसे सवाल कीजिए जो सत्ता में बैठे हुए लोग हैं। हमारा विपक्ष के नाम से जो धर्म के नाते जो हमारा धर्म है, वो चीज़ें अच्छी तरह से हम निभा रहे हैं, अपने काम को हम कर रहे हैं। और हमारा ये मांग था, हमारे मैनिफेस्टो में था कि हम जातीय जनगणना करवाएंगे, इंडिया ब्लॉक में था, और हम उस मांग पे आज भी अड़े हैं। मंडल कमीशन का जो शेष बचा था, हम उसके बारे में भी बात करते थे कि इंडिया अलायंस की अगर सरकार आएगी तो हम मंडल विशेष मंडल कमीशन में जो शेष बचा है हम उसको भी डालेंगे। ये तमाम मुद्दे हैं जो जीवित मुद्दे हैं और बिहार प्रदेश के लोगों के जन सरोकार से जुड़े हुए ये मुद्दे हैं, हम इसको कभी नहीं छोड़ने वाले। लेकिन जो सत्ता के बैठ के सत्ता की जो मलाई खा रहे हैं, ये सवाल उनसे बनता है कि क्यों नहीं करते, क्या मजबूरी है? मजबूरी क्या है उनको? अनाप शनाप बातें करेंगे, जाति पूछेंगे किसी की और जातीय जनगणना नहीं करवाएंगे। जातीय जनगणना में और जाति पूछने में बहुत का फर्क है।
चलिए, तो आरजू खान साहब है साफ तौर पे कह रहे हैं कि जाति आधारित गणना के लोग विरोधी है, आरक्षण के विरोधी है, जो भी भारतीय जनता पार्टी के लोग हैं। अनुराग ठाकुर को लेकर के भी हमने इनसे सवाल किया था। उसके अलावा में हमने बातें किया कि बिहार में जो छपरा में कांड हुआ है, पप्पू कुशवाहा ने जिस तरह से मिनी गन फैक्ट्री बनाए थे और उसको बंगाल से और बिहार।